अमेरिका के रक्षा महा सचेव रिटाइड लॉइड जे ऑस्टन ने भारत के तीन दिन के दोरे पर प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी से मुलाकात की जो वाइडिन के राश्ट्रपती बनने के बाद भारत में पहली बार अमेरिकी राजनेइक पहुँचे हैं इस मुलाकात के बाद NDTV की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी रक्षा सचेव ने बताया कि उन्होंने भारतिये नेताओं के साथ देश में मानवाधिकारों को लेकर चर्चा की थी NDTV की इस रिपोर्ट के उलट, ANI के मुताबिक अमेरिकी रक्षा सचिब ने मानवाधिकारों को लेकर कोई भी बातचीत नहीं की एक यूजर अविनाश रिवास्तों ने दोनों आउटलेट्स के ट्वीट्स का स्क्रीन शॉट साथ में शेर करते हुए NDTV की रिपोर्ट को फेक न्यूज बताया एक और यूजर अटुल आहुजा ने NDTV को पाकिस्तानी मीडिया हाउस का तमगा देते हुए दावा किया कि NDTV ने आस्टिन के बारे में घलत रिपोर्टिंग की है अतुल और अविनाश दोनों को भाजपा नेता फॉलो करते हैं लेकिन असल में हुआ क्या था? असल में पहले खुद ANI ने विश्वस्नी सूत्रों का हवाला देते हुए रिपोर्ट किया था कि विदेश मंतरी S. जैशंकर और अमेरिकी रक्षा सचिफ लॉइड ऑस्टिन की एक गंटे चलीज बैठक में दोनों पक्षों ने भूर अलनीतिंग मामलों के साथ-साथ मानवादिकारों की भी बात की थी ANI ने मानवादिकारों पर चर्चा के बारे में बताते हुए ट्वीट भी किया था इस रिपोर्ट के दो दिन बाद न्यूज एजेंसी एनाई अपनी बात से पलट गई और उच्च स्तरिय सूत्र का हवाला देते हुए कहा कि अमेरिकी रक्षा सचिव लॉयट जे आस्टिन ने इस मीटिंग में भारत में मानवादिकारों को लेकर कोई चर्चा नहीं की थी अब सवाल ये उठता है कि human rights पर कोई बातचीत हुई थी या नहीं इसका जवाब है कि ऐसी चर्चा हुई थी और इसका सबूत मिलता है खुद अमेरिका के रक्षा महासचिव से जिन्हों ने बताया कि भारती प्रधान मंत्री से उनकी इस मुद्दे पर कोई बातचीत नहीं हो पाई थी लेकिन उनकी कैबिनेट मंत्रियों से इस बारे में बात हुई थी आप उनके मूँ से ही ये जवाब सुनिये यानि NDTV को उस रिपोर्ट के लिए टार्गेट किया गया जो अन्य आउटलेट्स ने भी पबलिश की थी और सच्चाई भी वही थी ANI ने पहले तो सच बताया और फिर बाद में अपनी रिपोर्ट में ऐसा कहा कि हुमेन राइट्स को लेकर या मानवाधिकरों को लेकर कोई बातचीत हुई ही नहीं थी झाल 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 झाल